इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Tonact-ASP 150 Capsule दो दवाओं से मिलकर बना है जिसका इस्तेमाल दिल के दौरे और स्ट्रोक को रोकने के लिए किया जाता है। यह खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल ट्राइग्लिसराइड्स को कम करता है और शरीर में अच्छे कोलेस्ट्रॉल यानी कि एचडीएल के स्तर को बढ़ाता है। इसके अलावा यह रक्त के थक्कों के गठन को भी कम करता है। पेट खराब होने से बचने के लिए Tonact-ASP 150 Capsule को खाने के साथ ही लेना चाहिए। आपको इसे अपने चिकित्सक द्वारा निर्धारित समय सारणी के अनुसार नियमित अंतराल पर नियमित रूप से लेना चाहिए। इसे हर दिन एक ही समय पर लेने से आपको इसे याद रखने में मदद मिलेगी। उपचार की खुराक और अवधि इस बात पर निर्भर करेगी कि आपका इलाज किस लिए किया जा रहा है। जब तक आप बेहतर महसूस न करें तब तक इसे लेना बंद न करें जब तक कि आप पूरा कोर्स पूरा नहीं कर लेते। जीवनशैली में बदलाव जैसे कम वसा वाला आहार, व्यायाम और धूम्रपान न करना इस दवा को बेहतर ढंग से काम करने में मदद कर सकता है। पेट दर्द, अपच और कब्ज इस दवा के कुछ सामान्य दुष्प्रभाव हैं। यह दवा आपके रक्तस्राव के जोखिम को बढ़ाती है, इसलिए शेविंग, नाखून काटने, तेज वस्तुओं का उपयोग करने या संपर्क खेलों यानी कि जैसे फुटबॉल, कुश्ती में संलग्न होने के दौरान सावधानी बरतना महत्वपूर्ण है। अगर आपको त्वचा का पीलापन, मांसपेशियों में दर्द या गहरे रंग का मूत्र दिखाई दे तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको लीवर या किडनी की बीमारी है या आप ब्लीडिंग डिसऑर्डर से पीड़ित हैं। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं तो आपको अपने डॉक्टर को अवश्य बताना चाहिए। आपको अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि वे इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।